हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम बताएँगे आपको आर्म होल की कटिंग करने के बारे में, जो काफ़ी लोग हैं अलग अलग तरीके से इसकी कटिंग करते हैं। तो हम बहुत ही आपको सिंपल तरीका बताएँगे इसका कटिंग करने का। हमने कुछ इस तरीके से इसे फोर पार्ट में फोल्ड किया है। आप चाहे तो इसमें अलग अलग फोल्ड करके भी आप इसे रख सकते हैं ऊपर। तो मैंने इसको कुछ इस तरीके से फोल्ड करके रखा है इसको चार पार्ट में। कमीज की आगे की साइड है और पीछे की साइड है, दोनों को हमने बराबर ही रखा है। अगर आप आगे पीछे करके भी रखना चाहते हैं, उसकी वीडियो मैं बनाकर डाल दूँगी मेरे चैनल पे, तो आप उस तरीके से भी आप इसकी कटिंग कर सकते हैं। जिसके लोगों के कमीज़ है जो पीछे की तरफ ज़्यादा जाता है, उसके लिए एक बहुत ही सिंपल तरीका होता है कटिंग करने का, जिससे आपका कमीज़ है वो पीछे की साइड कभी नहीं जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसकी जहाँ से जो भी आपको लेंथ रखनी है, जितना आप इसमें कटिंग करना चाहते हैं, कम या फिर ज़्यादा भी रख सकते हैं। सबसे पहले आपको इसके ऊपर जो भी कपड़ा है एक्स्ट्रा इसकी कटिंग कर लेनी है। जहाँ से कटिंग करने के बाद में आपको आर्म होल की जितना लेंथ रखनी है आप वो रख लेना। हमने जहाँ पे से अब सात इंच भी रख सकते हैं और आठ इंच भी रख सकते हो, तो मैंने जहाँ से आठ इंच रखा है। और जहाँ से आठ इंच रखने के बाद में हमने कुछ इस तरीके से इसे निशान लगा दिया है। और जहाँ से लगाने के बाद में आप तीरे की लेंथ लोगे, जो भी आप तीरा रखना चाहते हैं। तीरा हमने साढ़े आठ इंच रखा है। जहाँ से हम तीरे की लेंथ नापेंगे और जहाँ से नापने के बाद तीरे को बराबर करेंगे नीचे की तरफ, कुछ इस तरीके से आपको इसे बराबर कर लेना है। एक बॉक्स की शेप दे देनी है इसको। जहाँ से इसकी शेप देने के बाद में आप इसको जो भी आपकी छाती का आएगा मार्जिन उसके आप अनुसार आप रख सकते हो, जितना आप रखना चाहते हो। इसमें आप जो भी हम जहाँ पे आप कम ज़्यादा भी रखना चाहते हैं तो वहाँ पे रख सकते हैं।
रखने के बाद में अब हमें इसको एक, कुछ इस तरीके से गुलाई दे देंगे। तो अब हमें इसको कुछ आगे की साइड भी और पीछे की साइड में थोड़ा सा एक इंच का गैप छोड़ेंगे इन दोनों के बीच में। जो पीछे की गोलाई है आपको वो थोड़ा कम ही तिरछी देनी है। जो आगे की साइड है उसे एक इंच का गैप छोड़ते हुए एक सवा इंच तक आप इसमें गोलाई दे सकते हो। जहाँ से देने के बाद में हम आधा इंच तीरे की डाउनिंग रखेंगे। कुछ इस तरीके से नीचे की तरफ़ हमें उसे डाउन करेंगे। जहाँ से डाउन करने के बाद में अब हमें जो भी गले के लिए कपड़ा छोड़ना होता है उस, उसे हम छोड़ लेंगे। जितना आप अगर डीप गला बनाना चाहते हो वो भी आप बना सकते हो। गला बनाने के बाद में हमने इस तरीके से थोड़ा तिरछा निशान लगाया है। कुछ इस तरीके से ताकि हमें आइडिया रहे, हमें गले को जब जोड़ते वक्त बीच में सीधा ही आए, इसलिए हमें ये निशान लगाते हैं। और इसी तरीके से हम इसके ऊपर से करेंगे इसकी कटिंग। जहाँ से अब हम इसकी करेंगे कटिंग तो कुछ इस तरीके से हमें थोड़ा सा इसमें तो और डाउन कर देंगे। हमें बैक साइड की कटिंग बस इतनी ही करनी है और जहाँ से करने के बाद में अब हम इन दोनों को अलग कर लेंगे, दोनों पार्ट्स को। जो नीचे वाला है उसको हम अलग छोड़ देंगे और ऊपर वाले को अलग छोड़ लेंगे। तो कुछ इस तरीके से हमें इसको, इस तरीके से भी आप कटिंग इसको नीचे अलग करके रख ले सकते हो, क्योंकि जहाँ तक अलग करना है आपको कि नीचे कपड़े पे कट ना लगे दूसरे पे। तो मैंने कुछ इस तरीके से उस कपड़े को नीचे की तरफ़ फोल्ड कर दिया है। जहाँ से फोल्ड करने के बाद में अब हमें जो आगे की साइड है उसकी कटिंग कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, लाइक शेयर ना कमेंट करके हमें बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। तो इस तरीके से हमने आगे की साइड है उसकी कटिंग भी करनी है। जहाँ से एक इंच की कटिंग होती है। अगर आप इसमें पलोइयाँ डालने चाहते हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं। इस तरीके से आप अपने सूट की कटिंग कर सकते हो आर्म होल की। सो पूरी वीडियो देखने के लिए थैंक.